हाय मेरी वाईटी फैमिली, कैसे हैं आप सब? I hope सब बहुत अच्छे होंगे। गाइस आज बहुत ही हेल्दी और एंड क्रिस्पी tasty सी recipe के साथ हाजिर हूँ। video अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कीजिएगा। स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। इधर लिया है मैंने एक बड़े बाउल भर के गेहूँ का आटा। वही आटा है जिससे हम नॉर्मल घर में रोटियाँ बनाते हैं। मोइन के लिए ऑयल लेना है, आप घी भी ले सकते हैं, स्वाद अनुसार लेना है नमक। अच्छे से सभी चीज़ों को करेंगे मिक्स, मोइन को भी अच्छे से मिक्स कर देंगे, सारे लम्स मिट जाएं और बहुत अच्छे से तेल मिक्स हो जाए आटे के साथ। देख सकते हैं जब इस स्टेज पे पहुंच जाए आपका आटा तो इसका सॉफ्ट डो लगा लेना है। ना ही बहुत ज़्यादा टाइट होना चाहिए, ना ही बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होना चाहिए। देख सकते हैं इस तरह से अच्छे से डो लगा के रेडी कर लेंगे। बहुत अच्छे से मस लेंगे गाइस, एकदम सॉफ्ट भी नहीं करना है ताकि हमसे बेलते अच्छे से बने जो हम recipe बना रहे हैं। देख सकते हैं डो लग के बिल्कुल रेडी है, इसको रेस्ट करने देंगे। एक छोटी सी तैयारी करना है गाइस। इधर लिया है मैंने दही, बड़े दो चम्मच भर के दही लिया है। आप क्वांटिटी अगर ज़्यादा नाश्ता बना रहे हो तो और ज़्यादा दही की मात्रा बढ़ा सकते हैं। चिली फ्लेक्स ऐड करना है, गरम मसाला डालेंगे, धनिया पाउडर डालना है, स्वाद अनुसार इसमें भी नमक ऐड करना है। अच्छे से मिक्स कर देंगे सारी इंग्रेडिएंट को। देख सकते हैं बहुत अच्छे से दही के साथ मसाले मिक्स हो गए हैं। तो इसमें पनीर के मैंने छोटे-छोटे क्यूब बना लिए हैं, उनको डाल देंगे। उनको अच्छे से इसमें कोटिंग हो जाएगी दही की पनीर के ऊपर। देख सकते हैं इस तरह से मिक्स करना है। बहुत ही आसानी से हो जाती है प्रोसेस गाइस, बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है। देख सकते हैं डो हमारा सेट होके रेडी है। तो एक पेड़ा बनाना है बड़े साइज का और बहुत बड़ी सी रोटी बनाना है, एकदम छोटी सी नहीं बनाना, थोड़ी मतलब रोटी से दुगनी साइज की बनाना है। आप इसको किसी भी सरफेस पे बना सकते हैं क्योंकि इतनी बड़ी चौकी हर किसी के घर में पॉसिबल नहीं होती। तो देख सकते हैं इधर ग्रीसिंग करेंगे ऑयल से, अच्छे से ग्रीसिंग करेंगे गाइस। सूखा आटा डालना है, मैदे की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। इधर हम पूरी recipe को आटे के साथ ही बना रहे हैं कंप्लीट। तो छन्नी से आटे को डस्ट कर दिया है। देख सकते हैं इस तरह से एक परत लगाना है, फिर से ग्रीसिंग करना है ऑयल से, सूखा आटा फिर से डस्ट करना है, एक परत फिर से बनाना है। ध्यान रखिएगा ये सेकंड परत है। फिर से ग्रीसिंग करेंगे अच्छे से आटे और तेल से। अच्छे से इसको प्रेस कर देंगे जिसमें ये सारी लेयर्स एक दूसरे के ऊपर अच्छी तरह से बैठ जाएं, थोड़ी दबा के तेज हाथों से। फिर से ग्रीसिंग करेंगे, बस वही प्रोसेस करना है आपको। फिर से एक लेयर और बन गई। टोटल पांच लेयर बन के रेडी होती हैं गाइस, दो इस साइड की, दो इस साइड की मिला के। देख सकते हैं इस तरह से जब मतलब इस स्टेज पे हो जाए जब आपका आटा, तो आपको बेलन चलाना है। हल्के हाथों से चलाइएगा, बहुत तेज़ नहीं दबाना है ताकि हमारी प्लेटें जो बनाई हमने परतें वो दबे ना, अच्छी तरह से उभर के निकल के आए। फिर से ग्रीसिंग करेंगे और एकदम छोटा सा बहुत टाइट रोल बनाना है। छोटू सा बनेगा लेकिन टाइट होना चाहिए, अंदर हवा जाने का भी स्पेस खाली ना हो इस तरह से। तो देख सकते हैं अच्छे से प्रेस करते हुए एकदम टाइट रोल बना के रेडी कर लिया है हमने। इसको हल्का सा पतला करना पड़ेगा तो इसको अच्छे से सरफेस पे एक दो बार ऐसे चला देंगे, बहुत ही आसानी से ये पतला हो जाता है। तो देख सकते हैं गाइस कितनी सुंदर प्लेटें दिख रही हैं। थोड़ी सा और चौ, चौकी में चला देंगे अब इसको। कट लगा देंगे। आप चाहें तो इसको नाइफ से कट कर सकते हैं या फिर चाहें तो धागे से भी कट कर सकते हैं। बहुत आसानी से हो जाते हैं दोनों से। तो देख सकते हैं सारे पेड़े बन के रेडी हो गए हैं। पनीर की कोटिंग भी बहुत अच्छे से हो गई है। इस तरह से एक लोई लेना है, अच्छे से उसको अंदर थोड़ी सी स्पेस बनाना है, उसके बाद आपको पनीर उसमें भरना है। ऊपर से बहुत आसानी से इसको बंद कर देना है। गाइस जैसे हम कचौरियाँ बनाते हैं ना, वो ऊपर का हिस्सा जो रहता है बहुत ही आसानी से बंद हो जाता है। सेम प्रोसेस करना है वही वाली, ये भी बहुत ही आसानी से हो जाता है। इस तरह से हाथों से अंदर छोटा सा होल बना देना है। उसके बाद आपको एक क्यूब भर देना है, जो पनीर वाला बनाया हमने, दही पनीर की कोटिंग वाला, तो इसको अच्छे से बंद कर देना है, जिसमें कढ़ाई में जाके ये हिस्सा खोले ना और अच्छे से हमारा पनीर अंदर के अंदर ही बहुत अच्छे से स्टीम हो जाए। तो देख सकते हैं इस तरह से डिब्बी जैसे साइज़ बन के रेडी हो गया है गाइस। सच में ये नाश्ता बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बनता है और पनीर अंदर होने के कारण ये tasty भी लगता है। तो देख सकते हैं इसी तरह से सारे बना के हमने कंप्लीट कर लिए थे। फ्राई करेंगे, एकदम लो फ्लेम में डालना है। गाइस आप देख सकते हैं कढ़ाई मतलब किस स्टेज पे है। जब हम डाल रहे हैं उस टाइम पे एकदम हल्के हल्के से बबल्स निकल रहे हैं। तो देख सकते हैं जब एक से दो मिनट का टाइम हो जाए कढ़ाई में पेड़े छोड़ने के बाद, तो आप इसको इस तरह से ऑयल से मतलब ऊपर ऊपर से ऑयल डाल दें, किसी भी स्पैचुले से उलट देंगे आसानी से। पाँच से सात मिनट के बाद देख सकते हैं कितनी अच्छी परत निकल के आ गई है। जितनी परतें हमने बनाई थी सारी निकल के आ गई हैं। एक बार और इनको उलटते पुलटते सेकेंगे, ऊपर से इस तरह से तेल का छिड़काव कर देंगे स्पैचुले से, जिसमें ये अंदर तक बहुत आसानी से सेक जाए, क्योंकि अंदर हल्का सा मोटा हो सकता है। तो देख सकते हैं गाइस इस डन हो गई हैं बनके, कितनी tasty क्रिस्पी सी दिख रही हैं। गाइस सच में बता रही हूँ कि इतनी क्रिस्पी लगती हैं ये समोसा कचौरी खाना, आप सब चीज़ भूल जाएँगे एक बार यदि ये नाश्ता बनाएँगे तो। अंदर इसकी खटास भी है, ऊपर से क्रिस्पी क्रंची है और स्पाइसी भी है। तो आप एक बार ज़रूर बना के ट्राई कीजिएगा। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा। तो देख सकते हैं बरसात में इसको ज़रूर एंजॉय कीजिएगा। मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलती हूँ जल्द एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए हर हर महादेव।